नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करते हैं राजस्थान के मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों से लगाकर एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा मौसम। आज है 15 अगस्त 2024। तो आप सभी देशवासियों को 15 अगस्त की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज भी राज्य के कई इलाकों पर मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश तो एक दो जगहों पर भारी बारिश भी होने की संभावना है। आज 15 अगस्त से लगाकर 15, 16 और 17 अगस्त के दौरान लगभग राजस्थान के संपूर्ण भागों पर मानसून एक्टिव रहेगा। हालाँकि 18 अगस्त से बारिश की गतिविधियों में कमी आएगी, जो कि 18, 19, 20 अगस्त के दौरान कहीं कहीं खंड वर्षा का दौर जारी रहेगा। बारिश रुकेगी नहीं, लेकिन फिर भी देखा जाए ज़्यादातर क्षेत्रों में लंबे टाइम के लिए मौसम शुष्क बना रहेगा 18, 19 और 20, 21, 22 अगस्त के दौरान। लेकिन 23, 24 अगस्त से फिर से बारिश में बढ़ोतरी होगी, जो चौबीस से लगाकर 30 अगस्त के बीच में फिर से राजस्थान के कई भागों पर मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश होने की संभावना है। बीते 24 घंटों के दौरान जयपुर, भरतपुर, अजमेर, जोधपुर, पाली संभाग के जिलों पर भी काफ़ी जगहों पर बारिश दर्ज की गई है, लेकिन आज और बारिश में बढ़ोतरी होगी। आज यहाँ जोधपुर संभाग की बात करें तो आज जोधपुर संभाग के कई इलाकों पर मध्यम से लगाकर तेज तो कहीं कहीं मूसलाधार बारिश होने की संभावना है। फलोदी, जैसलमेर, बाड़मेर और बालोतरा हैं, सासोर हैं, जालोर, पाली, जालोर, सिरोही के सभी क्षेत्रों पर खंड बारिश होगी। कहीं हल्की, कहीं मध्यम तो कहीं कहीं मूसलाधार बारिश होने की संभावना है। और लगभग अगले 48 घंटों के दौरान जोधपुर संभाग के पश्चिमी जिलों पर भी एक दो जगहों पर भारी बारिश होने की संभावना है। जो जैसलमेर, फलोदी, बाड़मेर के इलाके हैं, बालोतरा हैं, इन क्षेत्रों पर कहीं कहीं भारी बारिश भी दर्ज होने की प्रबल संभावना बनी हुई है। पाली संभाग के क्षेत्रों पर भी अगले लगभग चौबीस से छत्तीस घंटों के दौरान एक दो जगहों पर भारी बारिश दर्ज होगी। बीकानेर संभाग की बात करें, यहाँ पर गंगानगर, हनुमानगढ़, अनूपगढ़ की यहाँ पर भी बीते चौबीस घंटों के दौरान बारिश का दौर जारी है। लेकिन आज सोलह अगस्त, पंद्रह अगस्त है, पंद्रह, सोलह और सत्रह अगस्त के दौरान भी बीकानेर संभाग के कई भागों पर मध्यम से लगाकर मूसलाधार बारिश तो एक दो जगहों पर भारी बारिश भी दर्ज होने की संभावना है। हालाँकि 18 से बीकानेर संभाग के जिलों पर बारिश में कमी आएगी। 18, 19, 20 अगस्त के दौरान बीकानेर संभाग के जिलों पर भी बारिश में कमी दर्ज होने की संभावना है। जयपुर, भरतपुर, अजमेर, कोटा संभाग की बात करें तो यहाँ पर भी अब धीरे धीरे बारिश की गतिविधि में कमी आएगी। हालाँकि 17 अगस्त तक बारिश काफ़ी जगहों पर तेज रहेगी। 17 अगस्त के बाद में जयपुर, भरतपुर और कोटा, अजमेर संभाग के जिले पर भी बारिश में कमी आने की संभावना है। अगले 24 से 37 घंटों के दौरान राज्य के उत्तर पूर्वी इलाकों पर भी मध्यम से लगाकर तेज तो कहीं कहीं भारी बारिश दर्ज होने की संभावना है। जयपुर, भरतपुर, अजमेर संभाग के जिलों पर और कोटा संभाग के जिलों पर भी एक दो जगहों पर भारी से लगाकर अत्यंत भारी बारिश होगी।
और जो उदयपुर संभाग है, उदयपुर संभाग के ज़्यादातर क्षेत्रों में हल्की से लेकर मध्यम दर्जे की बारिश होगी। बांसवाड़ा, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद के इलाके हैं, यहाँ पर ज़्यादातर क्षेत्रों में लंबे टाइम के लिए मौसम शुष्क रहेगा बीच बीच में और कहीं कहीं मेघ करने के साथ कहीं हल्की तो कहीं मध्यम तो कहीं कहीं मूसलाधार बारिश का दौर रहेगा आज पंद्रह से लेकर सत्रह अगस्त के बीच में। लेकिन सत्रह अगस्त के बाद में उदयपुर संभाग के जिलों पर भी बारिश में कमी दर्ज होने की संभावना है। तो आप लगातार बने रहिए इसी channel पर, आपको हर दिन वीडियो मिल जाता है मौसम को अपडेट को लेकर। तो आप channel पर पहली पधार पधारे हैं, channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय राजस्थान।